नमस्कार, Apka Akhbar के YouTube चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। कांग्रेस की कार्यकारी अध्यक्ष, अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी इस समय डरी हुई हैं, फूंक फूंक कर कदम रखा जा रहा है। उनके उनके जो समर्थक हैं, उन, उनके जो वफादार हैं, उनको उनको डर लग रहा है। डर किस बात का? कांग्रेस अध्यक्ष का चुनाव होने जा रहा है। कांग्रेस अध्यक्ष के चुनाव में अभी तक जो बातें सामने आ रही हैं उससे लग रहा है कि शायद 24-25 साल बाद पहली बार चुनाव होगा कांग्रेस अध्यक्ष का, और हो सकता है कि गांधी परिवार का कोई व्यक्ति नहीं हो। हालांकि सोनिया गांधी ने अभी तक उनसे जितने लोग मिलने गए हैं उनमें से किसी से ये बात नहीं कही है कि राहुल गांधी उम्मीदवार नहीं बनेंगे, लेकिन जो इंडिकेशन है उससे ऐसा लगता है कि वो उम्मीदवार शायद नहीं बनेंगे। और जो मैं बात बार-बार कहता हूँ कि उनको इस बात में मज़ा आने लगा, इस, इस कहें कि इस स्थिति में मज़ा आने लगा है कि पद नहीं हो कोई, उसकी जवाबदेही नहीं हो, अधिकार सारे हों। तो अब सवाल ये है, क्या कांग्रेस पार्टी को गांधी परिवार युक्त अध्यक्ष मिलेगा या गांधी परिवार से मुक्त अध्यक्ष मिलेगा? ये बड़ा सवाल है। देखिए, गांधी परिवार से कोई नहीं हो, लेकिन गांधी परिवार का नॉमिनी जीत जाए, बात एक ही है, बल्कि उससे भी बुरी बात है कि अध्यक्ष नहीं होगा गांधी परिवार से, जो अभी जवाबदेही या जिम्मेदारी सोनिया गांधी की है वो भी खत्म हो जाएगी। जो भी बुरा होगा उसका ठीकरा उस अध्यक्ष पर फोड़ा जाएगा, जो कुछ अच्छा होगा उसका श्रेय तो परिवार को मिलना ही मिलना है। तो अध्यक्ष का चुनाव होगा और राहुल गांधी शायद उम्मीदवार नहीं होंगे, इसका इंडिकेशन सोनिया गांधी ने ही सबसे पहले दिया, जब उन्होंने विदेश यात्रा पर जाने वाले दिन ashokgehlot को राजस्थान से बुलवाया और उनसे कहा कि उनको कांग्रेस अध्यक्ष पद का चुनाव लड़ना है। और मैंने पहले वीडियो में बताया था कि उन्होंने एक शर्त रखी थी कि अगर वो, पहले तो उनका कहना था कि राहुल गांधी को होना चाहिए, जो हर वफादार कांग्रेसी परिवार के जितने वफादार हैं वो आजकल जोर जोर से बोल रहे हैं, राहुल गांधी के समर्थन में प्रस्ताव पास किए जा रहे हैं। और एक तरफ प्रस्ताव पास हो रहा, दूसरी तरफ सोनिया गांधी कह रही हैं कि मेरी इसमें कोई रजामंदी नहीं है, मेरे कहने से नहीं हो रहा, तो आप रोक क्यों नहीं रही हैं? आप अभी इंटरिम अध्यक्ष हैं, आप एक, एक बयान जारी कर सकती हैं कि इस तरह का प्रस्ताव पास करना बंद कर दीजिए, क्योंकि आप जिम्मेदारी और जवाबदेही तो आपकी है। तो ashokgehlot का कहना था कि अगर उनको अध्यक्ष पद का चुनाव लड़ना है, अध्यक्ष बनना है, तो वो कुछ समय तक मुख्यमंत्री भी बने रहना चाहेंगे। अब ये बात मानी जाएगी, नहीं मानी जाएगी, क्या होगा, इसका फैसला तो बाद में होगा। अभी बात यह है कि ये बात कह के सोनिया गांधी ने एक तरह से ashokgehlot को अपना नॉमिनी घोषित कर दिया।
अब उसके बाद shashitharoor ने इलेक्टोरल कॉलेज को लेकर सवाल उठाना शुरू किया, कहा कि वोटर लिस्ट मिलनी चाहिए। पहले मना किया गया, फिर काफ़ी बहस मुबाहसे के बाद तय हुआ कि अच्छा मिलेगी, फिर बताया गया। और उससे पहले अभी दो दिन सोनिया गांधी जब विदेश से लौट कर आई हैं तो shashitharoor उनसे मिलने गए और उनके मिलने के बाद जो खबर निकल कर आई कि उन्होंने सोनिया गांधी से कांग्रेस अध्यक्ष पद का चुनाव लड़ने की मंजूरी ले ली है, उनकी रजामंदी ले ली है। तो अब आप समझिए कि किस तरह का चुनाव हो रहा है। दूसरी बात, shashitharoor जी ट्वेंटी थ्री के सदस्य हैं, जो असंतुष्ट गुट है कांग्रेस पार्टी में उसके सदस्य हैं और उसके सदस्य के नाते वो गांधी परिवार विरोधी खेमे के माने जाते हैं। जैसे ही ये संदेश गया कि सोनिया गांधी की मंजूरी मिल गई है shashitharoor की उम्मीदवारी को, तुरंत अगले दिन जयराम रमेश का एक विस्तृत बयान आया और उन्होंने कहा कि न तो किसी को इस तरह की मंजूरी दी गई है, न किसी ने मांगी है, जो चुनाव लड़ना चाहे लड़ सकता है, गांधी परिवार की इसमें कोई भूमिका नहीं होगी, कोई कोई किसी के पक्ष में नहीं होंगे। अब सवाल यह है कि ऐसा क्यों हो रहा है? इसलिए हो रहा है कि अगर मान लीजिए, अभी अभी सब कुछ हाइपोथेटिकल है कि कौन लड़ेगा नहीं लड़ेगा मालूम नहीं है, लेकिन मैदान में जो दिखाई दे रहे हैं ashokgehlot और shashitharoor, एक, एक डार्क हॉर्स कह लें राहुल गांधी हैं, किसी भी समय तय कर सकते हैं कि वो चुनाव लड़ेंगे और कांग्रेस अध्यक्ष बनना चाहेंगे, तब वो लड़ाई एक तरफा हो जाएगी, वफादारों की पूरी फौज इकट्ठा हो जाएगी। लेकिन अगर ये मानकर चलें कि ashokgehlot और shashitharoor के बीच मुकाबला होना है, तो ये मुकाबला बड़ा कांटे का हो सकता है। कांग्रेस पार्टी में जो वफादारों की फौज है उनका शोर ज़्यादा होता है, इसलिए वो दिखाई ज़्यादा देते हैं। लेकिन ऐसे लोगों की संख्या ज़्यादा है जो चाहते हैं कांग्रेस में बदलाव हो, जो चाहते हैं कि परिवार के शिकंजे से पार्टी मुक्त हो, पार्टी जैसे और पार्टियां चलती हैं डेमोक्रेटिक ढंग से उस तरह से चले, उसका चुनाव हो, उसकी प्रदेश, अ, अ, कांग्रेस समितियों का चुनाव हो, कांग्रेस वर्किंग कमेटी का चुनाव हो, और इस तरह से जो है जितने भी इ-, इस तरह के संगठन हैं कांग्रेस के, उनका चुनाव हो सीधे, बजाय नॉमिनेशन के। ये जो नॉमिनेशन का, का कल्चर है वो ख़त्म हो, क्योंकि ये नॉमिनेशन उन लोगों को मिलता है, उनको नॉमिनेट किया जाता है जो गणेश परिक्रमा कर सकते हैं और जो करते हैं। तो परिवार से वफादारी, गणेश प्र-, परिक्रमा, ये दो, दो जो है योग्यता है किसी पद पर कांग्रेस में जाने के लिए। अब सरकार नहीं है तो मंत्री नहीं बनाया जा सकता, दूसरे पद नहीं दिए जा सकते। तो shashitharoor को लेकर कांग्रेस में, यानी कांग्रेस से मेरा मतलब जब भी कह रहा हूँ तो आप समझिए कि गांधी परिवार में बड़ी परेशानी है।
परेशानी ये है कि shashitharoor चिन्हित हैं, मतलब आइडेंटिफाइड हैं जी ट्वेंटी थ्री से, यानी परिवार विरोधी मंच के महत्वपूर्ण सदस्य हैं। उनका चुनाव लड़ना एक। दूसरा, shashitharoor केरल से आते हैं। केरल जहां से राहुल गांधी भी सांसद हैं वायनाड से, और तिरुवनंतपुरम से जो है, अ, shashitharoor सांसद हैं। और राहुल गांधी वायनाड लड़ने गए तो उन्होंने कहा कि दक्षिण बहुत अच्छा है, उत्तर, उत्तर भारत की उन्होंने आलोचना की। ये, ये सवाल उठता रहा कि दक्षिण भारत से कोई अध्यक्ष क्यों ना हो कांग्रेस पार्टी का। अब shashitharoor अगर मैदान में उतरते हैं, जो उन्होंने मंशा जाहिर की है, और 24 तारीख से नॉमिनेशन शुरू हो जाएगा, 30 सितंबर आखिरी तारीख है नॉमिनेशन की, तो इसी एक हफ्ते में तय हो जाएगा कि कौन चुनाव लड़ रहा है कौन नहीं लड़ रहा है। तो shashitharoor दक्षिण भारत को भी रिप्रेजेंट करते हैं, तो दक्षिण भारत के उम्मीदवार का विरोध करना ये कांग्रेस के लिए, के लिए ज़्यादा नुकसानदेह, और फिर कह रहा हूँ कांग्रेस मतलब गांधी परिवार के लिए ज़्यादा नुकसानदेह और राजनीतिक रूप से घातक साबित हो सकता है। तो दो दो चीज़ें हो गई, एक shashitharoor का दक्षिण से होना, दूसरा उनका जी ट्वेंटी थ्री में होना, और उसके बाद अगर ashokgehlot को वो हरा देते हैं, इसका मैसेज जाएगा गांधी परिवार का राज खत्म हो गया, गांधी परिवार की का सिक्का अब जनता के बाद पार्टी संगठन में भी चलना बंद हो गया है। इसीलिए सोनिया गांधी को, उनके सिपह सालारों को ये बयान देना पड़ा, ये स्पष्टीकरण देना पड़ रहा है कि ashokgehlot सोनिया गांधी के उम्मीदवार नहीं हैं, गांधी परिवार के उम्मीदवार नहीं हैं, और ashokgehlot चुनाव लड़ेंगे ही नहीं अगर वो गांधी परिवार के उम्मीदवार ना हो। वो तो वैसे लड़ना भी नहीं चाहते, वो नहीं चाहते कि मुख्यमंत्री पद छोड़कर जो है वो राष्ट्रीय राजनीति में आए, उनको धक्का देके आगे भेजा जा रहा है। अब आप देखिए, धक्के का बड़ा महत्व है कांग्रेस पार्टी में। धक्का देके पुराने अध्यक्ष चुने, जो आखिरी निर्वाचित अध्यक्ष थे सीताराम केसरी, उनको 14 मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे को, 1998 को उनको एक तरह से जबरन हटाया गया धक्का देकर। और अब जिसको बनाना चाहते हैं गांधी परिवार के लोग, उसको जबरन चुनाव लड़ा रहे हैं जो लड़ना नहीं चाहता। तो अगर ashokgehlot के बारे में ये धारणा, पुख्ता धारणा बन जाती है कि वो गांधी परिवार के नॉमिनी हैं और हार जाते हैं, तो आप सोचिए उसका पॉलिटिकल मतलब क्या होगा। तो गांधी परिवार ये कतई नहीं चाहता, इसलिए वो, वो एक हाई मॉरल ग्राउंड ले रहे हैं कि हमको कोई मतलब नहीं, हम चुनाव में किसी के पक्ष में नहीं है, खुला चुनाव है, स्वतंत्र चुनाव है, निष-, निष्पक्ष चुनाव है, जो लड़ना चाहे लड़े, जो जीते वो कांग्रेस अध्यक्ष होगा।
तो सवाल ये है फिर कि क्या ये वास्तविक स्थिति है? बिल्कुल नहीं। आप देखते रहिए, जैसे ही नॉमिनेशन की तारीख निकलेगी, जो उम्मीदवार सामने आएंगे, अगर राहुल गांधी नहीं आते हैं और ashokgehlot उम्मीदवार बनते हैं तो ये सिंडिकेट बनाम इंडिकेट जैसी लड़ाई हो जाएगी। जो इंदिरा गांधी और निजलिंगप्पा गुट जो था, जो पुराने नेताओं का गुट था कांग्रेस पार्टी में सीनियर लीडर्स का, उनकी जो लड़ाई थी लगभग उसी तरह की लड़ाई होगी। वो अलग बात है कि सोनिया गांधी इंदिरा गांधी नहीं है। सोनिया गांधी का राजनीतिक करियर ख़त्म हो रहा है, वो अपने राजनीतिक करियर के संध्या काल में हैं। उन्होंने वैसे तो छोड़ ही दिया था, अवकाश ले लिया था, बेटा जिम्मेदारी से भाग गया इसलिए फिर से आना पड़ा, परिवार का जो है वो वर्चस्व कायम रखने के लिए। अब सवाल यह है कि क्या कांग्रेस पार्टी गांधी परिवार के प्रभाव से मुक्त होने जा रही है? अगर shashitharoor बनते हैं तो आप मानकर चलिए कि स्थिति अलग होगी, वो यस मैन नहीं होंगे। ऐसा नहीं है कि वो कोई गांधी परिवार के खिलाफ झंडा लेके खड़े हो जाएंगे और उनको पार्टी से निकालने या उनको हाशिए पर धकेलने की कोशिश करेंगे, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। लेकिन वो निश्चित रूप से ashokgehlot से बेहतर अध्यक्ष होंगे। वो पार्टी को रिजुविनेट करने की ईमानदार कोशिश करेंगे। जो ashokgehlot जो भी कोशिश करेंगे वो गांधी परिवार का कहा हुआ होगा। तो एक तरह से कठपुतली होंगे वो गांधी परिवार की। अध्यक्ष वो रहेंगे, फैसले राहुल गांधी लेंगे। लेकिन अगर shashitharoor हुए, राहुल गांधी सोनिया गांधी से कंसल्टेशन ज़रूर होगा, लेकिन फैसला आखिरी जो है कांग्रेस अध्यक्ष यानी shashitharoor और उनके साथी जो, जो उन, जो भी सलाहकार बनाए, कोर ग्रुप बनाए, कांग्रेस वर्किंग कमेटी बनाए, जो भी बनाए उसके अनुसार होगा। कांग्रेस वर्किंग कमेटी का चुनाव 98 में आखिरी बार हुआ था, उसके बाद से चुनाव नहीं हुआ है, सब नॉमिनेशन पे चल रहा है। इसीलिए गांधी परिवार का जो ये आभा मंडल है पार्टी के अंदर, जनता में तो नहीं बचा है, पार्टी के अंदर जो बचा है वो इसीलिए बचा है कि चुनाव नहीं हो रहे हैं। और जो लोग चुनाव चाहते हैं उनको गांधी परिवार का विरोधी नहीं, पार्टी का विरोधी मान लिया जाता है। उनके ऊपर हमले होते हैं, उनका विरोध कराया जाता है, उनकी, उनकी आवाज़ को चुप कराने की कोशिश होती है। जो, जो बातें गुलाम नबी आज़ाद ने पार्टी छोड़ते समय कही वो सब सही बातें हैं। इसी तरह से कांग्रेस चल रही है। वर्किंग कमेटी में किसी की हिम्मत नहीं है कि गांधी परिवार के खिलाफ एक शब्द बोल दे, और बोल देगा तो उसका क्या हश्र होगा ये उसको पता होता है, इसलिए चुप रहते हैं। लेकिन अगर shashitharoor बनते हैं अध्यक्ष तो ये सब स्थितियां बदल जाएंगी। अब आखिरी सवाल है मेरा, क्या गांधी परिवार ऐसा होने देगा? जी जान लगा देंगे तीनों लोग, सोनिया गांधी, राहुल गांधी, प्रियंका वाड्रा पूरी ताकत लगा देंगे कि ऐसा होने न पाए।
और ये कोशिश साथ साथ रहेगी, ये संदेश भी न जाने पाए कि हम जो है इस तरह की कोशिश कर रहे हैं। तो ऐसा होता नहीं। वो कहते हैं ना, ऊँट की चोरी निहुरे निहुरे मतलब झुक कर नहीं हो सकती है। आप झुक कर ऊँट को <laughs> नहीं ले जा सकते, ऊँट तो दिखाई देगा, दूर से दिखाई दे जाएगा। तो ऊँट की चोरी जो है, यानी इसकी आप समर्थन भी कर रहे हैं और ये दिखाना चाहते हैं कि हम तो न्यूट्रल हैं, हमको कोई मतलब नहीं है, जिसको लड़ना हो चुनाव लड़े, जो अध्यक्ष हो जाएगा हम उसके साथ हैं। ऐसा होने वाला नहीं। गांधी परिवार पूरी ताकत लगाएगा, आखिरी दम तक कोशिश करेगा कि पार्टी उनके कब्जे में रहे। तो ज़्यादा उम्मीद इस बात की है कि कांग्रेस का अध्यक्ष गांधी परिवार युक्त होने वाला है। गांधी परिवार मुक्त होना बड़ा कठिन नज़र आता है, बड़ा मुश्किल नज़र आता है, जब तक कि अंदर से कांग्रेस के जो युवा नेता हैं, जो दूसरी तीसरी पीढ़ी के लोग हैं, वो अपने भविष्य को, राजनीतिक भविष्य को देखकर कोई एक कड़ा फैसला नहीं करते कि बहुत हो गया परिवार का राज, अब जो है स्वतंत्र चुनाव होने चाहिए और अध्यक्ष ऐसा होना चाहिए जो पार्टी को फिर से खड़ा करने के बारे में सोचे, अपने परिवार की विरासत बचाने के चक्कर में ना रहे। तो ये ये तभी हो सकता है जब कांग्रेस में जो लोग बचे हुए हैं, दूसरी तीसरी पीढ़ी के लोग, युवा लोग, अगर वो सोचें कि उनको अपना कांग्रेस में भविष्य, राजनीतिक भविष्य देखना है, तो उनको shashitharoor का साथ देना है। उनको अगर जिस तरह से कांग्रेस डूब रही है उसी तरह से डूबने देना है, बल्कि उस प्रक्रिया को तेज करना है, तो उन, उनको ashokgehlot का साथ देना चाहिए। अब ये तय करना कांग्रेस के की जो वोटर लिस्ट में जो लोग हैं, जो मतदाता हैं अध्यक्ष पद के चुनाव के लिए, जो निर्वाचक मंडल है, उन सदस्यों पर निर्भर है कि कांग्रेस का भविष्य कैसा होगा और भविष्य की कांग्रेस कैसी होगी। तो इस अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।